तो फ्रेंद्स वी विगार्डन में आपका स्वागत है, तो फ्रेंद्स आज की वीड़ियो में आपसे कुछ ऐसे 17 प्लांट शेयर करूंगी, जो कम दूप में चलते हैं, अगर आपके बालकनी गार्डन में है, जापके गार्डन में दूप कम आती है, कुछ देर की दूप दिन पर अच्छी ब्राइट लाइट बनी रहती है तो अगर आप प्लांट लगाना चाहते हैं तो ये वाले प्लांट लगा सकते हैं और इनके सभी के नेम और प्राइस और कब-कब इनमें फ्लावरिंग होती है बहुत सभी शेयर करूंगी इस वीडियो में तो आईए दिख कौन से हैं ऐसे प्लांट तो सबसे पहला प्लांट देखिए है रेननकुलस सर्दी की दुन में बहुत असानी से नर्सरी पर मिलने वाला प्लांट होता है और काफी बड़े-बड़े साइस के फूल होते हैं और जब मैंने इसको लिया था ये मुझे 60 रपे का एक प्लांट होती है और देखने में काफी खुबसरोथ लगता है अगर आपके गार्डन में दूप कम आती है जा कुछ देर की दूप आती है तो इस पर्मनेंट प्लांट को लगा सकते हैं ये बाइट वेलवेट प्लांट है और कटिंग से भी लग जाता है नर्सरी पर 50-60 वेगा मिल जाएगा और इसमें भी कम दूप में काफी अच्छी फ्लावरिंग होती है और ये कम दूप में ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है एक्स प्लांट देखिए क्रोसेंडरा है क्रोसेंडरा वैसे गर्मियों में फ्लावरिंग करता है मगर ये पर्मनेंट प्लांट है पूर इसको ले सकते हैं आप इसको भी एक तो गंटे की दूप चाहिए होती है वो भी सुबा-सुबा की तो अच्छे से फ्लावरिंग करता है तो नेक्स प्लांट देखिए इसको तो भहुत ही कम दूप की जरूर्ट होती है और यह एक पर्मनेंट प्लांट है और नरसरी पर यह फोड़ा सा कॉस्टली मिलता है सो डेट सो का या दोसों का यह प्लावरिंग मिलता है और इसके भी फूल काफी दिनों तक प्लावरिंग बने रहते हैं और इसको भी धूप की जुरूरत नहीं होती है सुवा की 10-15 मिन्ट की धूप में आप इसको रख सकते हैं अगर आपके गार्डन में बिल्कुल भी दूप नहीं आती है तो ये प्लावरिंग आपके लिए है अच्छी ब्राइट लाइट में ये अच्छी से फ्लावरिंग करता है और इसमें भी आपको बहुत सारे कलर मिल जाएंगे तो नेक्स प्लाविय है तो सालविया तो बहुत ही सस्ता सीजनल प्लांट है और इसकी फ्लावरिंग काफी लंबे समय तक चलती है पर में तक इसमें फूल आते रहते हैं तो यह आपको इस समय 15 जब 20 रुपे का नर्सरी पर असानी से मिल जाएगा इसका एक प्लांट और इसमें जैसे देखी यह रैड कलर है इसमें और भी कलर होते हैं 3-4 तो इसको भी आप ले सकते हैं अगर आपके गार्डन में जादा दूप नहीं हाती है बालकनी में जादा दूप नहीं हाती है तो इसको भी आप ले सकते हैं तो नेक्स प्लांट देखिए यह है जरवेरा, जरवेरा नर्सरी पर बहुत ही असानी से मिलने वाला प्लांट होता है, इसका जो प्राइज है, सो डिर्ट सो रुपे तक रहता है, इसमें कलर बहुत सारे होते हैं, और इस प्लांट को भी बहुत जाला दूप की जरूरत नही ही होती है इसमें hybrid और देशी दोनों तरांगे प्लांट होती है और ये फ्लांट भी पर्मनेंट होता है तो अगर आपके balcony garden में ज़ा गार्डन में दूप कमा आती है तो इस प्लांट को भी आप लगा सकते हैं खासियत यह होती है कि यह मल्टिप्लाई होता है और पर्मानेंट हमारे गार्डन में रहता है देखी यह है लक्ष्मी गिनेश या लॉलीपाव प्लांट जाज कुछ श्रिम्प प्लांट भी बोलते हैं इस प्लांट को भी दूप की ज्या मिल जाएगा और जो हाइब्रिड होता है वो असीरवे से उसका प्राइस स्टार्ट होके 100-100 रुपे तक रहता है डिपेंड करता है कि आप कितना बड़ा प्लांट ले रहे हैं तो इन प्लांट को भी भोजा दूप की जुरूरत नहीं होती है कम दूप में यह फ्लावरिं बेगम बहार का भी जो प्लांट है बहुत ही कम दूप में जा कहूं कि इसको बहुत जाए दूप की जुरूरत नहीं होती है सिर्फ दिन बर जहां ची ब्राइट लाइट हो सिर्फ एक आधे गंटे की सुबा सुबा की इसको दूप मिल जाए तो फिर भी यह प्लावरिंग के फूल खिलते हैं देखिए सिनेर एरिया है सिनेर एरिया जो इन दिनों आसानी से आपको मिल जाएगा नरसिरी पर और इसमें बहुत सारे रंग आपको मिलेंगे प्राइस की बात करो तो जब मैं इनको लाई थी तो यह मुझे 30 रुप के मिले थे इसका चोटा प्लांट थोटा सा कॉस्टर रहते हैं और मगर जब इसमें फूल खिलते हैं तो इसके जो फूल हैं महीने डेड़ महीने इसी तरीके के बने हुए रहते हैं और यह सीजनल प्लांट होता है और सीड से ग्रो कर सकते हैं आप इसको और जब इसके फूल सुख जाएं तो आप उनको क्ल अगर आप इसको गर्मी में और बर्सात में बचा लें तो यह भी जो प्लांट है बहुत ही कम दूप में फ्लावरिंग करता है इसको भी सुवा कि एक दो गंटे की दूप दिन बर अच्छी ब्राइड लाइट में रखेंगे तो अच्छी फ्लावरिंग करता है और cutting से भी लग जाता है और देखिए जब इसमें फूल खिलते हैं तो पूरा प्लांट फूलों से भर जाता है देखिए इंपेशन्स है तो इंपेशन्स भी इसी तरह का ही प्लांट होता है जिसको बहुत जाद दूप की जरूरत नहीं होती है और ये भी प्लांट आपको मिल जाएगा 30-40 रपेगा जाल से जाद पचास रपेगा मिल जाएगा और इसमें बहुत सारे कलर्स होते हैं और इसको आप गमले में हैंगी वास्केट में कहीं भी लगा सकते है और ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग और हैवी फ्लावरिंग करता है कटिंग से भी लग जाता है और ये पूरा साल भी रह जाता है अगर आप इसको गर्मी में और बरसाथ में बचा लें तो ये भी पर्मनेन प्लांट होता है और शाय में भी अच्छी फ्लावरिंग करता है तो देखिए ये है साइकलमेन इसको बिल्कुल भी दूप की जरूरत नहीं होती है ये इंडोर में अच्छे से फ्लावरिंग करता है जहां दिन पर इसको अच्छी ब्राइट लाइट मिले मगर ये प्लांट थोड़ा सा कॉस्ट्री रहता है और इसके फूल तो होते ही ये खुबसूरत वर इसके पत्ते भी बहुत ही खुबसूरत होते हैं तो ये भी बल्ब के थुरू ग्रो होने वाला एक बहुती नाजुक सा प्लांट है जो गर्मियों में सरवाइब बहुती कम करवाता है और ये प्लांट आपको 100-100 जा 200 डाइसो तक नरसीर पर असानी से मिल जाता है इन दिनों देखी ये कमेलिया है कमेलिया जो है जब मैं इसको लाई थी कोई 3-4 साल पहले तो ये मुझे 250 का मिला था तो ये पर्मनेंट प्लांट है और इसमें फ्लावरिंग साल में एक ही बार होती है और इसकी कलिया जुलाई में बनना चुरू होती है और इसको दूप की जूरूरत नहीं होती है एकादे गंटे की दूप दिन पर अच्छी ब्राइट लाइट में ये प्लांट चलता रहत है पूरा साल देखी यह सीडम का प्लांट है और सीडम का जो प्लांट है यह 45ір पे तक आपको नरसीर पर मिल जाएगा और एक बार लेंगे तो पूरा साल आपके गार्डन में बना रहेगा और इसकी जो फुलाबरिंग है वो होती है मार्च जाए अपरल में जब spring season होता है, तो तब इसमें इस तरीकी के फूल आते हैं, तो इस समय आप इसको nursery से ले सकते हैं, और spring में इससे flowering ले सकते हैं, देखिए coleus, coleus में फूल भी आते हैं, मगर फूल इसके इतने खुबसुरत नहीं होते हैं, जितने इसके खुबसुरत इसके पत्ते होते हैं, तो इस plant को भी बहुत ज़्यादा दूप की जरूरत नहीं होती है, सिर्फ एक दो गंटे की दूप, दिन बर अच्छी bright light हो, तो इसको भी आप लगा सकते हैं, जिनके garden में ज़्यादा दूप नहीं आती है, तो ये अच्छी से चलेगा, cutting से लग जाता है, nursery पर 20-30 रुपे का असानी से मिल जाता है इसका एक plant, तो ये nastritium है, nastritium को भी ज़्यादा दूप की जरूरत नहीं होती है, seed से असानी से grow हो जाता है, nursery पर भी इसका जो plant मिल जाता है, दो रंग में, इन देखिए, ये ऐसे ये, एक जो केसरी कलर है, जहाए पीला रंग है, इसमें आता है, तो इसको एक बार लगाएंगे, तो हर साल ये खुद ही grow हो जाता है, जहाँ इसके seed गिरेंगे, तो हर साल वहाँ इसको भोजा दूप की जरूरत नहीं होती है, तो friends, ये थे कुछ plant अगर आपके garden में दूप नहीं आती है, तो इनको आप लगा सकते हैं, तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा, तो इसको like कीजिएगा, तो तेरे चैनल को subscribe कीजिएगा, तो thank you friends, वीडियो को देखने के लिए वीडियो आपको कैसा लगा, comment करके जरूर बताएगा,